Hello friends, welcome to ABHI classes. मैं रंजीत कुमार आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। ये हम आज सीरीज लेके आए हैं रीजनिंग, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हम एक सेट से ही सारे क्वेश्चन को लिए हैं और जितने भी SSC के सेट में थे उनसे हम सारा मतलब कि एक एक करके सारे हम एक टाइप को एक साइड लेके हम कर रहे हैं। क्लियर? तो यहाँ से आपको बहुत सारे बहुत बेनिफिट होने वाले हैं। अगर आप इनको कर लीजिएगा तो शायद रीजनिंग में इस टाइप के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करने में बहुत आसानी हो जाएगी और ये कभी छूटेगा भी नहीं। तो जो न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ से आपको हर एक दिन प्रैक्टिस कराया जाएगा प्रीवियस क्वेश्चन को। पर डे कम से कम बीस या तीस क्वेश्चन हम आपको देंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक सीरीज देख सकते हैं कि तीन छः नौ छत्तीस इकतालीस दिया हुआ है, जो SSC के 2017 में पूछा गया है। तो ये सीरीज में से इस और ऑप्शन भी दिया गया है, इसमें से कौन सा सही होगा। तो सबसे पहले ये देखना है कि यहाँ पे सीरीज का जो कंडीशन है क्या हो रहा है। यहाँ पे सीरीज का कंडीशन देखते हैं, हर एक स्टेट में क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जैसे तीन से छः हो रहा है, छः से नौ हो रहा है, नौ से छत्तीस हो रहा है, छत्तीस से इकतालीस हो रहा है। तो सिंपल सा एक एक लॉजिक आप दिमाग में रखिएगा, अगर ये इंक्रीज कर रहा है मतलब कि छोटी संख्या से डायरेक्ट ज़्यादा बड़ा हो रहा है, तो बड़ा होने के कारण क्या होगा, एक तो या तो ये प्लस हो सकता है, तो माइनस तो होगा नहीं, या तो प्लस हो सकता है या तो मल्टीप्लाई। अगर ज़्यादा, अगर ये ज़्यादा इंक्रीज कर रहा है, ज़्यादा नंबर में इंक्रीज कर रहा है, तो ये मल्टीप्लाई ही होगा। तो ये भी लॉजिक देखना है। सबसे पहले हम लोग अगर यहाँ पे प्लस की बात करें तो इस सब का डिफरेंट देख सकते हैं। यहाँ पे तीन है, छः है, तीन है, फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, फिर यहाँ पे आपका तीन मिल रहा है, फिर यहाँ पे अगर देखा जाए तो अचानक यहाँ पे बढ़ जा रहा है, कितना बढ़ रहा है, यहाँ पे सत्ताईस हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग एक, यहाँ पे एक देखते हैं कि यहाँ पे ज़्यादा बढ़ रहा है, तो यहाँ पे इसका लॉजिक क्या है, लॉजिक को देखना कि ये क्या चीज़ हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हर एक बार क्या हो रहा है, इसका दुगुना हो रहा है, तीन का यहाँ पे तीन दुगुना हो रहा है, तीन तिया नौ, इस तरह को कुछ तो लॉजिक इसमें तो अलग लग रहा है। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे देखिए तीन है, छः है, नौ है, छत्तीस है, इकतालीस है। हो क्या रहा है, इधर से ये क्या हो रहा है, दुगुना हो रहा है, ठीक है, और इधर से आप कर दो, इधर इधर क्या हो रहा है, प्लस हो जा रहा है तीन, यहाँ पे इधर से मल्टीप्लाई, इधर से प्लस हो रहा है, फिर इधर से क्या हो रहा है, ये हो जा रहा है फोर, यहाँ पे दो गुने दो दूना चार, और फिर यहाँ पे क्या हो रहा है तीन, यहाँ पे पाँच, मतलब कि यहाँ पे इवन मतलब ऑड में बढ़ रहा है, तीन पाँच, अगला क्या हो जाएगा सात होगा, इस तरह करके।
लेकिन सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, पहले ये मल्टीप्लाई होगा। अब ये मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, दो से हुआ, चार से होगा, तो कितना से होगा, छः से होगा, होगा ना। तो अगला ये हम लोग को सीरीज पता चल गया है कि नीचे दो से प्लस दो से इसका दो चार छः इस तरह का गुना हो रहा है और ऊपर नेक्स्ट क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है तीन पाँच सात इस तरह। तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा, अगर छः से गुना करेंगे छः और छः चौका चौबीस, मतलब दो सौ छियालीस। तो हमारा ऑप्शन क्या आ रहा है, सी, सी आ रहा है हमारा ऑप्शन, ऑप्शन क्या है दो सौ छियालीस। इसी प्रकार चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए 105, 130, 180, 255 है ना। तो यहाँ पे 105, 130, और 180 और 255। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि इसका सीरीज क्या चल रहा है। यहाँ पे आप अगर देखोगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इन दोनों के बीच का अगर डिफरेंस देखा जाए तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक सौ पाँच, एक सौ पाँच से 130 हो रहा है, मतलब कि एक सौ यहाँ पे 25 इंक्रीज कर रहा है। फिर अगर यहाँ से यहाँ तक अगर डिफरेंट दिया जाए, देखा जाए तो यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे 50 बढ़ रहा है। अगर फिर यहाँ से यहाँ तक अगर डिफरेंट देखा जाए तो यहाँ पे कितना अगर माइनस करोगे तो यहाँ पे कितना हो रहा है पचहत्तर। आई मीन्स क्या होगा, पच्चीस फिर पचास फिर पचहत्तर, मतलब पच्चीस गुना पच्चीस गुना पचास, पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौके यहाँ पे कितना एक सौ अगला जुटेगा। जब एक सौ जोड़ देंगे दो सौ पचपन में एक सौ जोड़ देंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा तीन सौ पचपन। तो यहाँ पे जो तीन सौ पचपन ऑप्शन है ये आ जाएगा। क्लियर, यहाँ पे देख सकते हैं ना, यहाँ पच्चीस फिर पचास, यहाँ पे ये हो गया पच्चीस हो गया, पच्चीस जोड़ने के बाद ये आ जाएगा, फिर पचास जोड़ने के ये हो जाएगा पचहत्तर, मतलब कि पच्चीस का टेबल हो रहा है, पच्चीस दूना पचास, पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौके एक सौ पच्चीस पच्चीस, ये इसका सीरीज पता चल गया। क्लियर, अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं चार छः नौ पैंतीस पॉइंट तेरह पॉइंट पाँच। तो यहाँ पे देखिए चार छः है, नौ है और तेरह पॉइंट पाँच है। तो अब देखिए यहाँ पे तो कुछ लॉजिक है, इंक्रीज भी कर रहा है और फिर यहाँ पे देखिए इंक्रीज कर रहा है लेकिन यहाँ पे पॉइंट में आ रहा है, तो कुछ तो यहाँ पे लॉजिक है। यहाँ पे डिफरेंट कितना का आ रहा है, दो का आ रहा है। फिर यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे कितना का, तीन का आ रहा है। फिर यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे साढ़े चार का आ रहा है, है ना। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, मतलब तीन साढ़े चार, मतलब ये दोनों का डिफरेंस अगर आप देखोगे तो वन पॉइंट कितना आ रहा है, फाइव हो रहा है, मतलब कि वन पॉइंट फाइव आ रहा है, मतलब कि यहाँ पे कुछ तो ऐसा लॉजिक है जो चल रहा है, मतलब कि यहाँ पे हम लोग का कितना जीरो पॉइंट फाइव का हमको लगता है यहाँ पे लॉजिक चल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री, मतलब कि यहाँ पे वन पॉइंट फाइव का लॉजिक चल रहा है, क्योंकि वन पॉइंट फाइव है तो फोर को वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो छः आ जाएगा, क्योंकि पॉइंट को हटाएंगे तो टेन होगा, I means three by five. तो ये सॉरी यहाँ पे देख सकते हैं फोर को क्या करना है, जी वन पॉइंट फाइव से करोगे तो यहाँ पे कितना होगा, टेन होगा। तो ये फाइव थ्री से फाइव टू से टू कर जाएगा, कितना होगा, सिक्स होगा। नेक्स्ट आ गया, अब सिक्स को फिर अगर आप सिक्स को फिर क्या करोगे वन पॉइंट फाइव मतलब three point three by two से करोगे ये कट जाएगा थ्री होगा, थ्री थ्री जाएगा क्या नाइन होगा, ये भी सही हो गया। मतलब ये सीरीज क्या होगा, थ्री बाई टू का थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो उसी तरह थर्टीन पॉइंट फाइव को क्या करो, थ्री बाई टू से थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो। तो यहाँ पे अगर थ्री बाई टू से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आप देख सकते हो, इनको मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ जाएगा आपका क्या, तो यहाँ पे देख सकते हो थर्टीन, पॉइंट को हटा दो टेन हो जाएगा। तो यहाँ होगा तीन पचे पंद्रह, तेरह उनचालीस, एक चालीस, चालीस बटे दस गुने दो। अब पहले इसको दो से डिवाइड करोगे बीस हो जाएगा, और इसको दो दूना चार, दो पंच दस और एक दस, मतलब बीस पच्चीस। यहाँ पे कितना आ जाएगा बीस पच्चीस, बीस पॉइंट पाँच पच्चीस हो जाएगा। ये आज का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगर अगला क्वेश्चन यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये है पंद्रह तीस नब्बे तीन सौ साठ। अब यहाँ पे इनका डिफरेंट अगर देखा तो यहाँ पे पंद्रह से तीस हो गया, तीस तिया नब्बे हो गया, नौ चौक छत्तीस हो गया। मतलब कि ये क्या होगा, पहले दो से मल्टीप्लाई हो गया, फिर इसका तीन से मल्टीपल है, फिर नेक्स्ट इसका कितना चार से मल्टीपल है, तो इसका नेक्स्ट कितना होगा पाँच से मल्टीपल होगा। मतलब पंद्रह को दो से गुना करेंगे तो तीस होगा, और तीस को तीन से करेंगे नब्बे होगा, नब्बे को चार से गुना करेंगे तीन सौ साठ होगा, और फिर तीन सौ साठ को पाँच से गुना करेंगे कितना होगा। अब इनको गुना कर दीजिए, ये इसका क्या सीरीज हो गया, तो छप्पन छः तीस और पाँच तिया पंद्रह एक सोलह, सॉरी छप्पन छः तीस हो गया, और एक जीरो तो पहले से कर देना, और पाँच तिया पंद्रह और तीन अठारह, अठारह सौ हो जाएगा। ये बी ऑप्शन इसका आ जाएगा। क्लियर। इसी प्रकार यहाँ पे देख सकते हैं दस उनतीस छियासठ और एक सौ सत्ताईस। तो यहाँ पे दस उनतीस छियासठ एक सौ सत्ताईस में यहाँ पे क्या हो रहा है, तो अगर यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे देख रहे हैं कि इसका अगर इस ये कितने का मल्टीपल है, दो का मल्टीपल होना चाहिए और एक घट रहा है, मतलब कि सॉरी तीन का ये मल्टीपल हो सकता है, और यहाँ पे क्या कर रहा है एक घट रहा है। लेकिन यहाँ या लेकिन इस इसमें क्या हो रहा है, इसमें ये लॉजिक नहीं आ रहा है। यहाँ पे फिर यहाँ दो का मल्टीपल का एक होना चाहिए, ये लॉजिक नहीं आ रहा है। तो मतलब दस और उनतीस और छियासठ का ये लॉजिक नहीं चलेगा। तो ये लॉजिक इसका क्या कह रहा है, देखिए अगर इसको देखा जाए, अगर यहाँ पे अगर इसका देखा जाए तो क्या होगा, दो का क्यूब प्लस दो, और फिर इसको देखो तीन का क्यूब प्लस तीन, क्या होगा तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस और यहाँ पे सत्ताईस और प्लस दो, सॉरी दो ही होगा, तो सत्ताईस दो क्या उनतीस हो गया। फिर अगर यहाँ पे क्या जाए चार का क्यूब प्लस दो, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, चौंसठ और दो कितना हो गया छियासठ हो गया, क्योंकि चार गुने चार गुने चार करोगे तो कितना आएगा चौंसठ और प्लस दो कितना होगा छियासठ आएगा। फिर इसी प्रकार यहाँ पे अगर हम लोग पाँच का क्यूब करेंगे प्लस पाँच प्लस दो करेंगे तो पाँच का क्यूब कितना एक सौ पच्चीस होता है और प्लस दो कितना हो गया एक सौ सत्ताईस। मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आएगा यहाँ पे छः का क्यूब प्लस दो होगा तो छः का क्यूब कितना छः का स्क्वायर हो गया छत्तीस, और फिर छः से करोगे तो कितना छः के छत्तीस, छः तिया अट्ठारह, दो सौ सोलह होगा और प्लस दो कर दो क्या होगा दो सौ अट्ठारह। यहाँ पे दो सौ अट्ठारह कौन सा ऑप्शन है ये है, तो ये इसका आंसर हो गया। क्लियर।
अगर आप नेक्स्ट देखो, अगर यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट देखते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं नब छियानवे, नब्बे, अठहत्तर, साठ। अब यहाँ पे एक चीज देख रहे हो कि यहाँ पे ये माइनस होते जा रहा है ना, घटते जा रहा है, मतलब कि यहाँ पे कुछ तो लॉजिक है कि माइनस होगा, घटने का कारण या तो माइनस होगा या तो डिवाइड होगा, मल्टीप्लाई तो होगा नहीं, मल्टीप्लाई करने से क्या होगा, इंक्रीज करता है, तो घटेगा या तो ऐड होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो छियानवे में कितना छः घट रहा है, फिर छियानवे में कितना घट रहा है, ये दोनों का देख लो बारह होगा, इसके बीच इसके बीच में कितना डिफरेंट है अठारह देख रहे हो। तो मतलब कि यहाँ पे क्या हो रहा है, छः का टेबल हो रहा है, छः दूना बारह, छः तिया अठारह, तो अगला क्या होगा छः चौक चौबीस, मतलब छः, फिर क्या इस बार चौबीस घटना चाहिए, तो साठ में चौबीस घटा दो, साठ में चौबीस घटा दो, कितना होगा छः और पाँच में तीन, मतलब छत्तीस होना चाहिए, इसका ऑप्शन ए होगा। क्लियर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे सात है, सात चौदह अट्ठाईस छप्पन है ना। तो अब क्या करो कि सात चौदह अट्ठाईस छप्पन है, इसमें यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे सात दूना चौदह और फिर क्या होगा सात चौक अट्ठाईस, मतलब कि इसका क्या लॉजिक चल रहा है, यहाँ पे कुछ ऐसा लॉजिक हो रहा है कि जो कि आपको दिख रहा है यहाँ पे, मतलब कि यहाँ पे अब देखो सात चौदह अट्ठाईस और छप्पन लिख दो। आप यहाँ पे क्या देखते देखते हो कि ये इसका दोगुना है, फिर ये इसका दुगुना है, मतलब सात का दुगुना चौदह है, चौदह का दुगुना अट्ठाईस है, और अट्ठाईस का दुगुना क्या होगा छप्पन हो गया। अब देखो ना सीरीज में बढ़ेगा तो हमेशा कॉमन सेंस लगाना, जब सीरीज बढ़ रहा है तो क्या होगा मल्टीप्लाई होगा, अगर घट रहा तो डिवाइड होगा, तो ये सब्ट्रैक्ट होगा, अगर इंक्रीज कर रहा है तो या तो प्लस होगा या तो मल्टीप्लाई होगा, अगर ये बढ़ रहा है, अगर घट रहा है तो ये माइनस होगा या तो डिवाइड होगा, तो ये अगर ये घट रहा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है बढ़ रहा है तो प्लस तो होगा नहीं, क्या होगा मल्टीप्लाई, सात दूना चौदह, फिर चौदह का दुगुना अट्ठाईस होगा, अट्ठाईस का दुगुना छप्पन होगा, छप्पन का कितना होगा, छप्पन को अगर दो से गुना करोगे छह दूना बारह, पंद्रह दूना दस, एक ग्यारह, तो यहाँ पे एक सौ बारह होगा। क्लियर। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखो तेरह पच्चीस उनचास पचासी, अब यहाँ तेरह पच्चीस उनचास पचासी है, तो यहाँ पे भी सीरीज देखो क्या हो रहा है, सीरीज भी बढ़ रहा है, सीरीज बढ़ रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तो यहाँ पे देखो ये क्या हो रहा है, दुगुने से एक अधिक, दुगुने से एक कम है, तेरह दूना छब्बीस होगा, एक घटा दो पच्चीस होगा, पच्चीस दूना पचास होगा, एक घटा दो कितना होगा उनचास होगा, उनचास दूना अगर यहाँ पे देखा जाए उनचास दूना कितना हो जा रहा है नाइन्टी एट, ठीक है, उनचास ये अगर करोगे नाइन्टी एट होगा माइनस वन, मतलब कि ये भी लॉजिक नहीं लग रहा है, मतलब तीन तक तो यहाँ फॉलो किया लेकिन चौथा में नहीं कर रहा, मतलब ये लॉजिक नहीं लगेगा। तो क्या देखते हैं यहाँ पे, इसका डिफरेंट देखो कितना बारह है, इसका डिफरेंट देखो क्या हो रहा है चौबीस, इसका मतलब ये नंबर यहाँ पे तेरह पच्चीस उनचास और पचासी का। अब देखो यहाँ पे बारह का डिफरेंट है, इसका देखो, देखोगे तो चौबीस का डिफरेंट है, इसका अगर देखोगे तो बारह दूना बत्तीस छत्तीस का डिफरेंट है, क्योंकि छत्तीस जोड़ोगे पचासी होगा, मतलब कि अगला क्या होगा, बड़चौक अड़तालीस, मतलब कि अड़तालीस जोड़ेंगे, आठ पाँच तेरह, आठ चार बारह, एक तेरह, मतलब एक सौ तैंतीस होगा। तो ये लॉजिक होगा, क्लियर। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम आपको क्या बोले, या तो मल्टीप्लाई होगा या तो ऐड होगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा था, इंक्रीज करा तो यहाँ पे मल्टीप्लाई का तो लॉजिक चला नहीं, तो यहाँ पे कितने क्या हुआ, ऐड हुआ। तो जब इंक्रीज करेगा मतलब अगर सीरीज बढ़ रहा है तो उसमें प्लस करना है या तो इंटू करना है, ये रखिएगा। अगला देखिए उन्नीस उनतीस चालीस चौवालीस है ना। अगर हम लोग यहाँ पे देखो उन्नीस उनतीस चालीस चौवालीस है, तो यहाँ पे सीरीज में क्या हो रहा है, यहाँ पे देख लो उन्नीस उनतीस चालीस चौवालीस। अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो यहाँ पे सीरीज में क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है ना, इंक्रीज हो रहा है, लेकिन ज्यादा इंक्रीज नहीं हो रहा, तो मतलब प्लस ही होगा। अब देखो यहाँ पे अगर लंबा ज्यादा इंक्रीज होगा, मतलब कि देखिएगा यहाँ उन्नीस है, इसका अड़तीस हो रहा है, ज्यादा हो रहा है, तब ना मल्टीप्लाई कर लगाइएगा। लेकिन यहाँ पे तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, कम इंक्रीज हो रहा है, तो आई मीन्स क्या होगा, तो इसमें ऐड होगा। या तो दूसरा और भी लॉजिक, अगर यहाँ पे हम लोग देखें इस लॉजिक को लगा के देखें तो ये दोनों में कितना इंक्रीज हो रहा है, दस, और तो यहाँ पे कितना हो रहा है, यहाँ पे आप देखोगे ग्यारह, लेकिन यहाँ पे क्या बारह हो रहा नहीं, मतलब कि ये लॉजिक नहीं है। तो क्या लॉजिक है, ये देखो यहाँ तक तो दस और ग्यारह का लॉजिक है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे यहाँ पे उन्नीस है ना, उन्नीस फिर ये दोनों संख्या को जोड़ दो, एक और नौ कितना हो गया दस, इसको जोड़ के कितना कर दिया उनतीस। अब देखो यहाँ उनतीस तो लिखेगा ही, फिर ये दोनों को, ये दोनों अंक को जोड़ दीजिए, दो और नौ कितना हो गया, दो प्लस नौ, और तीनों को जोड़ देंगे तो कितना होगा चालीस। उसी प्रकार मतलब अगला ये होगा चालीस तो होगा, प्लस ये दोनों अंक को जोड़ दिए चालीस प्लस जीरो मतलब चौवालीस होगा। तो अगला मेरा क्या हो जाएगा, चौवालीस प्लस चार और चार होगा ही, चार दूना आठ, आठ चार दूना आठ, चार तिया बारह, मतलब बावन होगा। तो ये इसका लॉजिक था, यहाँ पे फिफ्टी टू, इस तरह का भी लॉजिक होगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये लास्ट क्वेश्चन होगा, छोटा छोटा वीडियो करके दे रहे हैं आपको। इसमें बहुत लग, लगभग इसका थर्टी क्वेश्चन है, थर्टी क्वेश्चन आपका तीन पार्ट में आपको देंगे, छोटा छोटा कीजिए। अब देखिए यहाँ पे five eight twelve seventeen twenty three है ना, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका लॉजिक क्या है, फाइव है, एट है, ट्वेल्व है, सेवनटीन है और ट्वेंटी थ्री है। अगर यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये दोनों का डिफरेंस अगर आप देखोगे कितना होगा, प्लस थ्री का हो रहा है, फिर इधर देखोगे तो प्लस फोर का हो रहा है, फिर इधर देखोगे प्लस फाइव का हो रहा है, फिर इधर देखोगे प्लस सिक्स का, मतलब कि लॉजिक हमको पता चल गया, क्योंकि छोटा छोटा डिफरेंट है तो ऐड ही होगा। तो अगला क्या होगा, सेवन होगा, आई मीन्स यहाँ पे कितना होना चाहिए, थर्टी होना, तेईस सात कितना, तीस होना चाहिए, तो ऑप्शन ये तीस हो गया। तो ये आज का वीडियो यहीं तक होगा। अगर आपको वीडियो लाइक अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए। और क्योंकि ये मेरा फर्स्ट वीडियो था, फर्स्ट पार्ट था, अब मैं इसका मतलब कि ये सीरीज़ हम स्टार्ट किए हैं तो आपको सारा चीज़ अभी जैसे कि Railway एग्जाम होगा उसमें से भी इस, इस तरह का क्वेश्चन आया जाता है, मतलब कि रीजनिंग से आपको किसी भी एग्जाम का होगा तो वो छूटेगा नहीं, इतना हम कवर अप करा देंगे आपको। तो प्लीज़ आप हमसे बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको यहाँ पे करंट अफेयर भी दिया जाएगा और मैं मैथ भी आपको इसी तरह मतलब कि प्रीवियस क्वेश्चन को लेके आएंगे और मैथ का भी सॉल्यूशन करेंगे। और एक और रोज़ बने रहिएगा तो हंड्रेड परसेंट कि आपका रीजनिंग या मैथ से क्वेश्चन नहीं छूटेगा, हम आपको हंड्रेड परसेंट श्योर करते हैं। Thank you.